Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi math classes. आज इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे class 8। इससे पहले मैंने आपको क्लास सिक्स का सारा सिलेबस कंप्लीट करवाया है। अभी मैं सेवन्थ और एट्थ दोनों का ही एक साथ कंटिन्यू करूँगी। class 8 का हम चैप्टर करेंगे, chapter-14 mensuration, worksheet number 1 करेंगे, ठीक है। Worksheet-1 में क्वेश्चन नंबर 5 तक मैंने आपको पहले वाले वीडियोज़ में करवा दिया है। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 6। देखिए इसमें क्या है, the area of a trapezium is 12 square metre, if its height is 3 metre, find the sum of its parallel sides. अब आपको यहाँ पर देखो क्या करना है, आप चाहो तो इसमें देखो फिगर बनाना चाहते हो तो फिगर बना लो, अगर नहीं भी बनाना चाहते हो तो आप नहीं भी बनाओ, चल जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन ऐसे भी हो सकता है, लेकिन मैं बना देती हूँ ताकि समझने में थोड़ा सा आसान हो जाए, ठीक है। मैं यहाँ पर एक ट्रेपीजियम मैंने बना दिया है। ट्रेपीजियम में क्या होता है, इसकी two one pair of opposite side is parallel, ठीक है। अपोजिट साइड्स का एक पेयर हमारी पैरेलल होती है, ठीक है। ये मैंने ट्रेपीजियम बना दिया यहाँ, इनको नेम लिख दो ए बी, क्योंकि हम फिगर में देखो उनके पॉइंट्स के नेम तो जरूर लिखते हैं। अब इसमें देखो हमें दिया है the area of a trapezium is 12 square centimetre. तो जो चीज़ दी हुई है आप पहले तो उसको लिख लो। तो मुझे यहाँ से दिया हुआ है एरिया ऑफ ट्रेपीजियम, ये मुझे दिया हुआ है 12 स्क्वायर सेंटीमीटर, तो आप मीटर की पावर 2 लिख दोगे, वो भी स्क्वायर सेंटीमीटर ही होगा। If its height is 3 metre, तो जिसकी जो हाइट है एच है वो हमें कितना दिया है, 3 मीटर, ठीक है, 3 metre. Find the sum of its parallel side. तो ये जो इसकी ये वाली पैरेलल साइड, ये और ये, ये जो दो साइड्स हमें नहीं दी हुई हैं, हमें इन दोनों का क्या बताना है, सम बताना है, ठीक है। तो ईजी क्वेश्चन है, बताती हूँ। इसमें थोड़ी सी चीज़ जो अलग है वो क्या दी है इन्होंने, हमें या तो दिया होता था एक साइड दे देते थे, दूसरी पूछ लेते थे, ठीक है। अब की बार दोनों ही साइड गायब है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में हमें ये नहीं कहा गया कि फाइंड द साइड्स, साइड्स नहीं फाइंड करने को बोला गया, हमें बोला गया find the sum of its parallel side, ठीक है। हमें उनका सम बताना है। तो ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन है। तो अब हम क्या करेंगे, हमें एरिया निकाल के दिया गया है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लेफ्ट में इसी का ही हम क्या पुट कर देंगे, फॉर्मूला। तो यहाँ पर इसका फॉर्मूला राइट करेंगे। एरिया ऑफ ट्रेपीजियम का फॉर्मूला होता है 1/2 into sum of parallel side multiply by height, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे 1/2 into sum of parallel sides, sum of parallel sides multiply by height, height को मैं एच ही लिख रही हूँ, is equal to 12 metre square. Metre square ना भी लिखें तो ऐसे ही चल जाएगा, ठीक है। 1/2 क्योंकि हमने यहाँ पर लिख रखा है मीटर स्क्वायर। अब सम ऑफ पैरेलल साइड, अब हमें तो देखो अगर दोनों साइडें कुछ पता होती तो हम यहाँ पर लिख देते कि हाँ ये वाली साइड इतनी है, ये वाली साइड इतनी है, ठीक है। लेकिन हमें तो पता ही नहीं है, ठीक है। फिगर में देख लो, तो मैं इसको एज इट इज़ लिखूंगी। सम ऑफ पैरेलल साइड मैं यहाँ ऐसे ही लिख देती हूँ, sum of parallel sides, ठीक है, इंटू एच। अब एच की वैल्यू हमें पता है तो हम एच की वैल्यू डायरेक्ट पुट कर देंगे, वो थ्री है तो यहाँ थ्री लिखेंगे, इज इक्वल टू ट्वेल्व, ठीक है। अब आपको ये नहीं पता कि सम ऑफ पैरेलल साइड कितना है, तो आप इसको यहाँ ऐसे ही लिख दो, सम ऑफ, आप ये सिंबल भी बना सकते हो, इसका मीनिंग होता है parallel, sum of parallel sides. इसको इलेवन मत पढ़ना, इसका मीनिंग होता है पैरेलल साइड। ट्वेल्व, ये टू यहाँ नीचे है तो ये ऊपर आ जाएगा, ये थ्री यहाँ ऊपर मल्टीप्लाई में तो इधर जाके नीचे आएगा, ठीक है। इसको कैंसिल करो, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री फोर ज़ार ट्वेल्व, तो यहाँ से आएगा फोर टू ज़ार एट, ठीक है। तो क्या आ जाएगा एट। तो अब हमें पता चल गया कि सम ऑफ पैरेलल साइड है वो कितना आया है एट, लेकिन एट क्या मीटर सेंटीमीटर क्या आएगा, अब आपको ये देखना पड़ेगा। तो अब आप यहाँ से देखो आपके क्वेश्चन में जो आपका एरिया ऑफ ट्रेपीजियम है वो भी मीटर में है, ठीक है, आपकी हाइट भी मीटर में दी है, तो आपका जो सम ऑफ पैरेलल साइड है वो भी किसमें आएगा, मीटर में ही आएगा। तो आप यहाँ पर लिख देना एट मीटर। तो यहाँ पर देखो आपके बुक में काफ़ी मिसप्रिंट दिया हुआ है, तो मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। आपकी बुक में ये जो Worksheet-1 में क्वेश्चन नंबर सिक्स, आपका सिक्स ही मैंने अभी क्वेश्चन कराया है, यहाँ पर सेंटीमीटर दिया हुआ है बुक में, यहाँ भी मिसप्रिंट है तो आप इसको ठीक कर लेना। तो आंसर में आएगा एट मीटर। तो हमें पता चल गया कि सम ऑफ पैरेलल साइड्स कितना है, sum of parallel sides is eight metre, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया है। नेक्स्ट हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन, ध्यान से देखेंगे बिल्कुल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन में देखो क्या दिया हुआ है, एक बार स्टेटमेंट को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। हमें दिया हुआ है the area of a trapezium is two forty eight square metre and its height is eight metre, ठीक है। हमें एक तो ट्रेपीजियम का एरिया निकाल के दिया हुआ है और एक हमें बोला गया है कि उसकी हाइट कितनी है, eight metre. If one of the parallel side is smaller than the other by four metre find two parallel side, ठीक है। अब यहाँ पर देखो हमें थोड़ा सा दोनों साइड में से दी तो कोई भी साइड नहीं है, लेकिन उनके बारे में एक रिलेशन दिया है। If one of the parallel side is smaller, कि एक जो साइड है वो दूसरी साइड से स्मॉलर मतलब छोटी है, कितनी है, than the other by four metre, ठीक है। तो इसको मैं फिगर बना के ही करवाऊंगी, उससे आपको ज़्यादा क्लियर होगा। मैंने वीडियो को पॉज करके यहाँ पर ये फिगर बना दिया, जिससे थोड़ा सा टाइम बच जाएगा। तो अब यहाँ पर देखो आपको दिया हुआ एरिया ऑफ ट्रेपीजियम, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देती हूँ area of trapezium, area of trapezium ये हमें दिया हुआ है टू फोर्टी एट स्क्वायर मीटर, तो हम यहाँ पर metre raise to power two लिखेंगे, ठीक है। और हमें एक चीज़ बोला हुआ है and its height is eight metre, तो ये जो इसकी हाइट है एच वो हमें दिया हुआ है एट मीटर, ठीक है। अब और देखो इसमें क्या दिया हुआ है, if one of the parallel side is smaller than the other by four metre find two parallel side. अब देखो यहाँ पर आपको देखने में पता चल रहा होगा ए बी छोटी है और डी सी बड़ी है, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे let D C. अब आप यहाँ देखो, ना तो इन्होंने बोला कि ए बी कितनी है, ये भी नहीं बताया, ना ही ये बताया कि डी सी कितनी है, लेकिन एक बस एक थोड़ा सा एक रिलेशन बता दिया कि ये ये चलो ठीक है, ये बड़ी है, लेकिन ये जो छोटी है ये इससे कितना छोटी है, फोर मीटर छोटी है। अब हमें ना तो ये पता कितनी है ना ये, तो आप इनमें से जो बड़ी है आप उसको लेट कर लो। तो मैंने लेट कर लिया, ये जो डी सी है मैं इसको ले लेती हूँ एक्स मीटर, ठीक है, एक्स मीटर पूरा लिख दो, ठीक है। तो एक्स मीटर, तो अब यहाँ से देखो देयर फोर ये जो ए बी है वो कितनी आएगी, इन्होंने बोला है कि जो छोटे वाली है वो बड़े से कितनी छोटी है, smaller than the other by four metre, ठीक है। ये एक्स है, इसे अगर आपको इसे फोर मीटर छोटा कुछ करना है, math में अगर आप देखोगे कि अगर किसी चीज़ को छोटा करना है, उसको छोटा करने के लिए हम उसकी हाइट को कम करेंगे, और कम कैसे करते हैं, माइनस करके, तो एक्स में से हम माइनस कर देंगे फोर, ठीक है। तो ये कितने आ जाएगी, एक्स माइनस फोर मीटर, ठीक है। क्लियर हो गया होगा आपको कि आप जो बड़ी आप उसको लेट कर लो एक्स, तो छोटी उससे कितनी आएगी, जो छोटी है वो उससे सिर्फ फोर मीटर छोटी है, तो आप इस एक्स में से कितना माइनस कर दो, फोर, तो ये आपकी आ गई एक्स माइनस फोर मीटर और ये है आपकी एक्स मीटर, ठीक है। अब आप बस इसमें से अपना क्वेश्चन इसकी फिगर की हेल्प से कर दो। यहाँ पर एरिया ऑफ ट्रेपीजियम हमें यहाँ पर कितना दिया गया है, टू फोर्टी एट मीटर स्क्वायर, ठीक है। हम यहाँ पर अभी इसका फॉर्मूला राइट करेंगे, one by two into sum of parallel sides, parallel sides multiply by height is equal to two forty eight metre square, ठीक है। वन बाई टू इंटू, अब सम ऑफ पैरेलल साइड देखो आपका कितना होगा, ये दोनों आपकी पैरेलल साइड हैं, ठीक है। इनमें से एक तो है आपकी एक्स और एक है आपकी एक्स माइनस फोर, ठीक है। मैंने अलग अलग लिखी है, मुझे दोनों साइड्स का सम करना है, तो बीच में किसका सिंबल आ जाएगा, प्लस का, ठीक है। आप चाहो तो इनको ऐसे ब्रैकेट में भी लिख लो, एक एक्स है और एक एक्स माइनस फोर है, दोनों को प्लस किया, मल्टीप्लाई बाय हाइट, हाइट की जगह एट आएगा, is equal to two forty eight, ठीक है। अब यहाँ इसको थोड़ा सा और सोल्व करेंगे, वन बाई टू इंटू, अब मैं ब्रैकेट ओपन कर रही हूँ, एक्स प्लस, अगर ब्रैकेट के बाहर प्लस का सिंबल हो तो अंदर ब्रैकेट के अंदर कुछ भी चेंज नहीं होता, वो एज इट इज़ लिखी जाती है, कोई सिंबल चेंज नहीं होगा। तो यहाँ से एक्स माइनस फोर आ जाएगा into eight is equal to two forty eight, ठीक है। अभी पहले मैं यहाँ से इसको सोल्व कर देती हूँ, एक्स प्लस एक्स कितना होता है, two x minus four is equal to two forty eight. मैंने ये टू और एट अभी नहीं लिखे हैं, ये जो टू यहाँ पर डिवाइड में इधर जाके कहाँ आएगा, ऊपर मल्टीप्लाई में, एट यहाँ ऊपर मल्टीप्लाई में तो इधर आके आ जाएगा डिवाइड में। अब आप इसको कैंसिल कर लो, two one ज़ार टू, टू फोर ज़ार एट, ठीक है। इसको कैंसिल करो, four one ज़ार फोर, फोर सिक्स ज़ार ट्वेंटी फोर, फोर टू ज़ार एट, ठीक है।
तो यहाँ से टू एक्स माइनस फोर ये किसके इक्वल आ गया है, सिक्सटी टू के, ठीक है। तो यहाँ से जो टू एक्स है वो किसके इक्वल आएगा, सिक्सटी टू माइनस फोर इधर जाके प्लस फोर हो जाएंगे, तो टू एक्स यहाँ से मेरा इक्वल आएगा सिक्सटी टू में फोर ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, सिक्सटी सिक्स। तो एक्स हमारा कितना आ जाएगा, सिक्सटी सिक्स। ये टू यहाँ पर मल्टीप्लाई में तो इधर जाके डिवाइड में होगा, two one ज़ार two, two three ज़ार सिक्स, टू थ्री ज़ार सिक्स, ठीक है। तो एक्स का आंसर कितना आएगा, एक्स का आंसर आया मेरे पास थर्टी थ्री, ठीक है। लेकिन ये एक्स एक्चुअल में था क्या, आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा कि एक्स एक्चुअल में आपने लिया क्या था। एक्स आपका थर्टी थ्री आया तो आप यहाँ से देखो आपने एक्स क्या लिया था, आपने यहाँ डी सी को एक्स मीटर लिया था, ठीक है। तो आपकी जो डी सी है, डी सी जो आपकी साइड थी उसकी आप वो आपने एक्स लिया था, और जो आपकी ए बी है, मैं आपको एक बार फिगर से दिखा देती हूँ। डी से सी तक आपका एक्स है, लेकिन ए से बी तक आपका एक्स माइनस फोर है, तो ए बी वो आपका एक्स माइनस फोर है, ठीक है। तो आपका एक्स का आंसर आया थर्टी थ्री, ठीक है। लेकिन आप इसके पीछे मीटर या सेंटीमीटर क्या लिखोगे, आपका एरिया भी मीटर में है और आपकी साइड्स भी मीटर में है, तो आप इसके पीछे लिखोगे मीटर, ठीक है। थर्टी थ्री मीटर आ जाएगा, ठीक है। और एक आपको इस एक्स की जगह थर्टी थ्री लिखो और उसमें से फोर माइनस कर दो। थर्टी थ्री में से फोर माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी नाइन मीटर, ठीक है। हमें क्या बताना था, फाइंड टू पैरेलल साइड्स, तो आप यहाँ लिख दोगे therefore parallel sides, parallel sides are कितने कितने आएंगी, thirty three metre and twenty nine metre, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन भी कंप्लीट हो गया है, ठीक है। मैं आपको एक बार पूरा एक बार दिखा देती हूँ। यहाँ से आपने फिगर बनाई, फॉर्मूले में पुट किया, यहाँ से एक्स आया और आपकी जो ए बी और डी सी ही आपकी पैरेलल साइड है, तो आपने यहाँ पर नीचे इनकी वैल्यू पुट कर दी, तो आपका आंसर आ गया, ठीक है। बुक में भी यही आंसर है। यहाँ पर इस वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन करवाया है, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। इस चैप्टर की जितनी भी वीडियोस हैं उन सब वीडियोस की प्लेलिस्ट का लिंक और पीडीएफ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। मेरा जो टेलीग्राम चैनल है उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से भी हेल्प ले सकते हैं। टेलीग्राम चैनल के लिए आपको देखो पहले क्या करना पड़ेगा, आपको प्ले स्टोर से जाकर आपको।